रोज ही दो चार और।
दोस्तों, यह जो तस्वीर है ये ली गई है आपकी एनसीईआरटी की कक्षा दूसरी की पुस्तक गणित का जादू के पार्ट दो से। देखिए तो यहाँ तस्वीर में क्या हो रहा है। ये जो राहुल है ना, इसका जो ये कुत्ता है, पालतू कुत्ता, जिसका नाम है भूरो, ये बहुत ही शैतान है। हम्म क्या आपके घर में भी कोई है भूरू की तरह शैतान, कोई पालतू जानवर या फिर कोई बच्चा जो बहुत शैतान हो? देखिए तो हमारे शैतान भूरू ने क्या किया है और राहुल कितना परेशान है। भूरो ने तो जो यह किताब है इसके सारे पन्ने निकाल कर अलग कर दिए हैं और सारे तो नहीं पर काफ़ी पन्ने जो हैं वो अलग कर दिए हैं। अब राहुल जो है वो बहुत परेशान है। हमें राहुल की मदद करनी है वापस से इन पन्नों को किताब में लगाने के लिए, लेकिन ये पन्ने तो सारे नंबर इधर उधर हो गए हैं। अब इसे हम किताब में कैसे लगाएंगे? तो चलिए हम देखते हैं कैसे लगा सकते हैं हम इन्हें किताब में। देखिए यहाँ पे वो सारे पन्ने हैं जो भूरो ने किताब से अलग कर दिए हैं, जो अब numbers जो हैं जिनके वो मिक्स हो चुके हैं, आगे पीछे हो चुके हैं सारी संख्या, लेकिन हमें तो संख्या के अनुसार ही लगाना होगा किताब में जैसे होता है। तो चलिए हम देखते हैं एक एक करके कि सबसे पहला इनमें से कौन सा पेज जो है वो आएगा किताब में। हम्म, तो यहाँ जितनी भी संख्या है उसमें से सबसे कम संख्या जो है वो वाला पेज जो है वो किताब में सबसे पहले आएगा। देखिए तो कौन सी संख्या सबसे कम है। यह वाला पन्ना देखिए, इस पे लिखा है सैंतालीस यानी फोर्टी सेवन। यह सबसे कम संख्या है जो यहाँ पे मौजूद है। तो सबसे पहले तो किताब में यही वाला पन्ना आएगा। फोर्टी सेवन के बाद कौन सी संख्या है जो कम है? फोर्टी सेवन के बाद तो फोर्टी एट आता है। क्या यहाँ पर फोर्टी एट नंबर का कोई पेज है? ये देखिए, ये रहा फोर्टी एट नंबर का पेज। तो फोर्टी सेवन के बाद आएगा ये वाला पन्ना। अब अड़तालीस के बाद तो आता है उनचास, और यहाँ पर एक पेज है जो उनचास नंबर का है, तो इसके बाद तो वही आएगा। और उनचास के बाद आएगा यह वाला पन्ना, यानी कि जो है पचास नंबर का पन्ना। तो यह जो आएगा वो यहाँ आएगा। अब फिफ्टी तक के पन्ने तो हमने लगा दिए, अब हमारे पास तीन पन्ने बचे हैं। फिफ्टी के बाद तो फिफ्टी वन आता है, तो यह वाला जो पेज है यह आएगा इसके बाद। फिफ्टी वन के बाद आएगा यह वाला पेज, यानी कि जिसका नंबर है फिफ्टी टू। और फिफ्टी टू के बाद तो एक ही पेज बचा है जिस पे लिखा है फिफ्टी थ्री यानी कि तिरपन। तो अब वो आएगा 52 के बाद। तो हमने जो पेजेस अलग हुए थे किताब में से, उन्हें हमने संख्या के अनुसार, छोटी से बड़ी संख्या के अनुसार लगा दिया है। किताब में ऐसे ही तो होता है ना, एक नंबर से शुरू होकर आगे संख्या बढ़ती रहती है अगले पेज की। अब हम इनको लगा चुके हैं तो अब हम एक एक करके इनको एक के पीछे एक रखते जाएँगे और फिर हम इन्हें किताब में लगा देंगे। तो 47 के पीछे आएगा 48, 48 के पीछे आएगा 49, 49 के पीछे आएगा 50 और 50 यानी 50 के बाद कौन सा पेज आएगा? फिर आएगा इक्यावन, बावन, तिरपन। तो यह तीनों पेजेस भी पहुंच गए। तो हमारे सारे पेजेस जो है वो इकट्ठे हो चुके हैं और अब हमें इस किताब में इन पेजेस को लगाना है। तो अब हम इन इकट्ठे हुए पेजेस को, जिनको हम संख्या के अनुसार, छोटी से बड़ी संख्या के अनुसार लगा चुके हैं, अब इन्हें हम वापस से किताब में डालकर राहुल की मदद करेंगे। तो यह जो पन्ने हैं ये पहुंच गए किताब में। तो अब वापस से हमारी जो किताब है मैथ की वो हो चुकी है पूरी, क्योंकि उसके जो पन्ने भूरों ने अलग किए थे वो तो हमने वापस लगा दिए हैं। तो यह किताब हुई पूरी। तो दोस्तों, क्या आप भी अपनी किताब के पन्नों को संख्या के अनुसार लगा सकते हैं? क्या कभी ऐसा हुआ है आपकी किताब के पन्ने अलग हुए हों और आपने फिर संख्या के अनुसार उन्हें लगाया हो?